Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 20, which of the following numbers are not perfect cubes. तो हमें बस पता करना है कि ये जो नंबर्स दिए हुए हैं इनमें से कौन सा परफेक्ट क्यूब नहीं है। तो परफेक्ट क्यूब होने के लिए मैंने बताया था कि इसके जो प्राइम फैक्टर्स होंगे वो ट्रिपलेट के फॉर्म में होने चाहिए। तो इन सब का हम करेंगे फैक्टराइजेशन और चेक करेंगे कि क्या इनके जो फैक्टर्स हैं, प्राइम फैक्टर्स हैं, वो ट्रिपलेट के फॉर्म में हैं कि नहीं। ओके, तो मैंने फैक्टराइज कर लिया यहाँ पर, ध्यान दीजिएगा। 64 का हमने किया तो 2 के जो हैं ट्रिपलेट्स बन जा रहे हैं बिल्कुल, जैसे कि यहाँ पर हम देख सकते हैं, यहाँ पर जो है 2 ट्रिपलेट्स बन चुके हैं 64 के, ठीक है। 216 का देखेंगे तो आपका जो है 2 का ट्रिपलेट बन जाएगा यहाँ पर और 3 का भी बन जाएगा। इसका, इसका मतलब ये कि जो नंबर से 64 है और 216 है, ये दोनों के दोनों जो है परफेक्ट क्यूब हैं। तो बोला है कि कौन से परफेक्ट क्यूब नहीं है, हमें ये ढूंढना है, ठीक है। तो यहाँ देखिए, यहाँ पर देखिए 3 का बन रहा है ट्रिपलेट, लेकिन यहाँ पर ये 3 का नहीं बन पा रहा, दो जो 3 हैं वो केवल पेयर बन पा रहा है। इसलिए क्या होगा, 243 is not a perfect cube. So 243 is not a perfect cube. And 1728 का देखेंगे आप तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 2 का बन रहा है, 2 का बन रहा है या 3 का बन रहा है। It means ये जो है बिल्कुल परफेक्ट क्यूब है और ये 12 का जो है 12 का परफेक्ट क्यूब है। ओके, तो आप समझ चुके होंगे इस वीडियो से कि मतलब ये पता करना होगा यदि आपको कि परफेक्ट क्यूब कोई नंबर है या नहीं, तो करना क्या है, केवल फैक्टराइज कर दीजिए और ये देखिए कि जो प्राइम फैक्टर्स हैं उनका ट्रिपलेट बन रहा है या नहीं। यदि नहीं बनेगा तो that is not a perfect cube. Okay, तो मुझे आशा है कि समझ में आ गया होगा आपको। और यदि आप नए सब्सक्राइबर हैं हमारे चैनल पर तो बिल्कुल सब्सक्राइब कर सकते हैं आप, क्योंकि सब्सक्राइब करने पर क्या होगा कि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा और आपको ये पता चलता रहेगा कि कौन सा एक्सरसाइज सॉल्व हो रहा है इस समय। ओके, तो बाय the way आपको टाइम यहाँ देने के लिए thank you so much for watching, bye.